जिन भाइयों का भी ज़मीन से संबंधित कोई भी सवाल है तो आप कमेंट करके पूछिए, हम जो है वीडियो के माध्यम से जवाब देने का जो है प्रयास करेंगे। अभी देखते हैं, यहाँ पे राहुल जी का सवाल है कि राहुल जी बोल रहे हैं कि सर मैं आपका पूरा वीडियो देखता हूँ, मेरे कमेंट का जवाब दीजिए। बिल्कुल राहुल जी, आपके कमेंट का जरूर दबा देंगे और वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद राहुल जी। राहुल कुमार पूछ रहे हैं सर मेरे जो है बाबा जी दो भाई हैं, और ठीक है बाबा जी आपके दो भाई हैं और बाबा जी के जो है पांच बेटे हैं, ठीक है, बड़े बाबा जी के पांच बेटे हैं ना, इधर पांच है, ठीक है, इधर पांच है, और उनके छोटे जो है बाबा जी के जो है उनके दो बेटे हैं ना, उनका दो बेटा है, दो ही बेटा है, ठीक है। और जो है इनके इनके बाद जो इनका कहना है कि बड़े बाबा जी के नाम पे जो है बड़े बाबा जी के नाम पे कम जमीन है और जो है बड़े बाबा जी के बेटों के नाम पे ज़्यादा ज़मीन है, छोटे बाबा जी के बेटों के नाम पे कम ज़मीन है, है और बंटवारा भी नहीं हुआ है। देखिए यहाँ पे बड़े बाबा के लड़कों के नाम पे जो ज़मीन है उसमें छोटे बाबा के बेटों के हक बनता है कि नहीं, आ, नहीं आ, बनता है तो इसका बंटवारा कैसे होगा जो बाद में दिक्कत ना हो, दोनों बाबा जी मर गए। देखिए सबसे पहले जो खतियान होगा, खतियान किन के नाम पे ये देखना होता है कि ये ये जो दो, आपके दोनों बाबा जी थे उनके पिताजी के नाम पे थे, या एक ऐसा हो सकता है कि इनके पिताजी के नाम पे थे, आपके बाबा जी के, ठीक है, पिताजी के नाम पे थे। दूसरा ये हो सकता है कि खतियान में दोनों बाबा का नाम हो, आप जो सब ना दोनों बाबा का नाम हो तो दोनों बाबा का नाम एक ही खतियान होगा, नाम दोनों का होगा, ठीक है। तो उस केस में जब होगा, जब दोनों का नाम हो जाएगा खतियान में, तो उस केस में जो अंश होगा ना वो समान होगा, सबका समान होगा। जितने लोग इधर पांच है ना, तो ये जो खतियान होगा ना, ये मान लेते हैं खतियान इतना प्रॉपर्टी है, तो इधर ये जो पार्ट आप देख रहे हैं ना कलर वाला, इसमें पांच पार्ट में बढ़ जाएगा और इसका दो ही पार्ट बटेगा, ऐसा होगा, बस यही तरीका होगा। अगर जो है दोनों का अगर अलग अलग अपना अपना खतियान है, मतलब खतियान से उनका और उनका कोई लेना देना नहीं है, ठीक है, तभी जो है यहाँ पे उनका ज़्यादा कम हो सकता है। लेकिन अगर खतियान में या तो आपके जो बाबा जी हैं उनके पिताजी के नाम पे खतियान होगा, या बाबा जी के नाम पे होगा, तो बाबा जी के नाम पे अगर खतियान होगा तो उनमें अगर दोनों बाबा जी का नाम होगा तो समान होगा। अब इनका है कि हम किस तरीके से बंटवारा करें, जो कोई दिक्कत नहीं होगा। आप रजिस्ट्री बंटवारा कर सकते हैं स्टाम्प पे, ठीक है, वन थाउजेंड के स्टाम्प, बहुत लोग सौ के स्टाम्प पे भी करते हैं। तो जो है ना ये जो होता है ना ये हंड्रेड परसेंट वैल्यूबल होता है, इसको रजिस्ट्री बंटवारा, जैसे रजिस्ट्री जो होता है ना रजिस्ट्री बंटवारा बोलते हैं, इस स्टाम्प पे सारा बात लिखा हुआ रहता है, सबका सिग्नेचर होता है और सीओ के द्वारा जो है वेरीफाइड रहता है, तो कहीं कोई दिक्कत नहीं, अगर सब लोग के सहमति से ही ये संभव होता है।
ठीक है, कर सकते हैं। नहीं, अगर कोई सहमत नहीं और आप अपना जो है अपना हक निकालना चाहते हैं तो डीसीएलआर कोर्ट में आप बंटवारा केस कर सकते हैं या सब जज के पास भी आप बंटवारा केस कर सकते हैं। अगला सवाल देखते हैं कि मेरे दादा ने जमीन बेचा, ठीक है, इनका कहना है तीन जो है खसरा से एंड उसमें किस खसरा में कितना बचा है वो उन्होंने नहीं लिखा। देखिए आपका जो है ना तीन खेसरा से जमीन बेचा गया, जो टोटल है ना तीन खेसरा से जमीन जो बेचा गया और किस खेसरा में कितना बेचा गया अगर उन्होंने नहीं लिखा है इस बात को, नीतीश निराला जी इस बात को समझिए, अगर उन्होंने नहीं लिखा है ना तो जो आपका जो जमीन है ना सब में समान जाएगा, सब में जो है ना मान लेते हैं कि नौ डिसमिल ये जमीन है, नौ डिसमिल जमीन है तो सब में तीन तीन जाएगा, इस बात को समझिए, ठीक है, सबसे तीन तीन जाएगा, तो इस तरीके से इसका होगा। अगला सवाल देखेंगे, कोई चोरी चोरी से जमीन जो है लिखा लिख देता है, दाखिल खारिज पर रोक आ, लगाना है, कैसे होगा? देखिए दाखिल खारिज करने का काम जो है किसका होता है, तो सीओ का। किसी का भी दाखिल खारिज आप जो है ना वो अगर जो आपका जमीन मान लेते चोरी चोरी लिख दिया है तो आप आप में जो है ना केस फाउंड हो जाएगा उस चीज का, आपका जमाबंदी में ऑनलाइन जो है केस फाउंड हो जाएगा। आप देखेंगे नीचे में कि आपका पे दाखिल खारिज हो रहा है, ये चीज आता है लिखा हुआ, ठीक है, अगर नहीं है तो लिखेगा केस नॉट फाउंड। तो वो जो आपका केस नंबर होता है उसको आप आवेदन लिख के आप सीओ को आवेदन करेंगे कि ये जो है रजिस्ट्री मैंने नहीं किया है, ये जो है जमीन कोई दूसरा लिखा हुआ है, वो आदमी हम नहीं है, ये जो मेरा जमाबंदी है, ये जो मेरा रसीद है, ये मेरा है, तो फिर रोक यहाँ से ही लग सकता है, ठीक है। उसके ऊपर तो फिर बहुत सारा प्रक्रिया ऊपर में भी है। अगला सवाल जो ये है कि मेरे बाबा के नाम से जो है खतियानी उन्नीस सौ है ना उन्नीस है ना ये रसीद कटा है, नेट पे नहीं दिखा रहा है, नेट पे नहीं दिखा रहा है, पर सबसे पहले जो है ना तो रसीद अगर आपका नेट पे नहीं दिखा रहा है ना, और बहुत पहले तो करंट कटा लें, सबसे पहले करंट कटा लें, उसके बाद जो है ना एक उस पर परिमार्जन करके जो है इसके है ना परिमार्जन करके जो है पूरा एक पोर्टल बना हुआ है, आप जो है वो जा सकते हैं। और ये परिमार्जन जो है ना आपको ये मिलेगा बिहार, बिहार भूमि, भूमि dot Bihar, Bihar dot government dot in एक वेबसाइट है इस पे, ठीक है, या आप जो है कहीं जाके पता भी लगवा सकते हैं जहाँ पे इंटरनेट रिलेटेड काम होता है। सबसे पहले आपको लेकिन करंट रसीद जो है जरूर कटाना चाहिए।
अगला जो सवाल है वो पूछ रहे हैं, सर हमारे दादा तीन भाई थे, तीनों में बंटवारा हो गया है, कुछ जमीन बच गया है, बड़े बेटे के नाम से जो है केवाला है, क्या छोटे भाई का होगा? देखिए यहाँ पे बंटवारा हो गया ना, बड़े बेटे के नाम से केवाला है तो अगर वो देंगे तो क्यों नहीं होगा, बिल्कुल। अगर वो, लेकिन अगर वो ऐसा करेंगे नहीं मेरा केवाला है मेरे नाम से है, ये फाइट करने का बहुत सारा तरीका होता है, ठीक है, नियमता। लेकिन अगर बड़े भाई का केवाला है, बड़े भाई के नाम से है, तो हंड्रेड परसेंट होता है छोटे भाई का अधिकार, कानूनन भी होता है, इस बात को आप मानिए। इसीलिए बहुत जगह आप देखते हैं कि जो बड़े भाई रहते हैं तो अगर वो उनको या जिनको भी कोई संपत्ति खरीदना रहता है, कंबाइन में ज्वाइंट में रहता है, तो वो अपने वाइफ के नाम से खरीदते हैं, ठीक है। तो ठीक है, वो एक अलग चीज़ हो गई। लेकिन यहाँ पे आप ये समझ लें कि अगर वो दे, जो देना चाह रहे हैं तो ठीक है, वो बिल्कुल होगा। लेकिन अगर बड़े भाई के नाम से भी है और बहुत पहले खरीदा गया है, ठीक है, सर ज्वाइंट में खरीदा गया है, तो बिल्कुल हिस्सा होगा। अगर नहीं देना चाहेंगे तो हो सकता है थोड़ी कानूनन कोई भी फाइट हो सकती है। तरीका बहुत सारा है उसको लेने का। अगला जो है ये विद्यानाथ जो है मंडल जी पूछ रहे हैं, सर जमीन का खाता दूसरे नाम जो है हो गया है, उसका उपाय बताएं। खाता देखिए दूसरे नाम से हो गया ना, उसके लिए आपको टीएस ही करना पड़ेगा। तो आप जो है सब जज के पास से जो है आप जाइएगा और वहाँ पे टीएस फाइल कीजिएगा, टाइटल सूट। और क्या होता है देखिए, सबसे पहले जब टाइटल सूट फाइल करेंगे ना, तो जिसको जिसके नाम से हो गया और जितने आदमी का नाम है सबको नोटिस जाएगा, सबको नोटिस मिलेगा, नोटिस लेके जवाब देना पड़ेगा कि आपके नाम से है क्या, वो आपका है। अगर आपका है तो आपका कोई भी प्रीवियस प्रमाण दिखाइए, ठीक है। अगर नहीं है तो जो है वो जिनका है उनको रिटर्न कीजिए, सीधी सी बात है, वो या बता उनको बताना होता है, ठीक है। तो ये तरीका होता है, आप उसके लिए आपको टीएस ही करना पड़ेगा। अगला सवाल देखते हैं, ये पूछ रहे हैं कि जो है अगर खत जो है खतियान के अनुसार ऑनलाइन नहीं शो कर रहा है तो क्या या बाकी डिटेल्स तो क्या करें और रसीद कैसे कटवाएं। देखिए रसीद जो है ना आ, आपको अगर ऑफलाइन तो आप कटवाए होंगे, ऑफलाइन जो है एक पेज वाला आप जा, जाके जो अंचल कार्यालय हो कर है ना कचहरी, वहाँ से कटवा सकते हैं, ठीक है। और जो खतियान है ना आपका, जो जो जिनके नाम से खतियान है, तो अगर आपका बंटवारा नहीं है तो आप पूरा जिनके नाम से खतियान है वो उन्हीं के नाम से सारा कटवा सकते हैं। और अगर जो है अगर उनके अंश हैं तो आपको पहले आपस में बंटवारा करना होगा, तो फिर जो है कटवा सकते हैं। तो बहुत सारा प्रोसेस है रसीद कटवाने का। अगला जो है जेपी गुप्ता पूछ रहे हैं। जेपी गुप्ता जी का सवाल है कि जो है मेरे दादाजी छह भाई थे, उनके पिताजी उन्नीस सौ सड़सठ में जमीन तीन जो है नंबर बेटे के नाम से लिए। उस समय तीन नंबर बेटे का उम्र दस वर्ष था। फिर फिर सरकार द्वारा कुछ जमीन जो है रोड एवं जो है एक वायर किया गया, तब जो है सरकार छः भाई को साइन करवाकर छः भाई को पैसा दिया, ठीक है। तो आप क्या कहना चाह रहे हैं कि आप मेरे दादाजी जो छः भाई और उनके जो पिताजी थे ना, वो एक भाई के नाम से तीन नंबर बेटे के से वो लिए, ठीक है। छः भाई थे तो उनके जो पिताजी थे वो तीन नंबर के बेटे से लिए और उन उस समय उनका जो उम्र था वो दस वर्ष था। फिर सरकार द्वारा कुछ जमीन जो है रोड एक्वायर करके लिया। देखिए सरकार द्वारा जो लिया गया ना, तो सबसे लिया गया तो ठीक है, मतलब आप सब साइन करके अगर सबको पैसा दिया गया, ठीक है, तो वो वो जो है ना, वो अब जमा का चीज जो है जितना है वो सबका गया और सबने मुआवजा भी लिया। तो इसमें तो ये, लेकिन आप जो ये कह रहे हैं ना कि इनके नाम से लिए, तो इनको ये चीज, इनका ये चीज पर्सनल हो जाता है। जैसे अगर किन्हीं के नाम से कोई ले लेता संपत्ति तो उनका वो पर्सनल हो जाता है, और तब तक पर्सनल होता है कि जब तक वो जो है मतलब यहाँ पे बालिग अगर हो जाएंगे तो उनका पर्सनल हो जाएगा, नाबालिग है तो उस पर उनके पिताजी का हक था, ना कि उनके जो छह भाई थे उनका। अगला जो सवाल है उसको देखते हैं। ये पूछ रहे मेरे परदादा के नाम से खतियानी है, लेकिन मेरा चाचा फर्जी जमाबंदी करा लिया है, उस जमीन में मेरा हिस्सा होगा कि नहीं होगा, क्या क्या करना होगा प्लीज बताइए। देखिए हम आपको बता देना चाहते हैं कि मुकेश जी जो आपका जो परदादा है ना, परदादा के नाम से है खतियानी जमीन है, और अगर आपको फर्जी जमाबंदी, तो जमाबंदी के लिए जो है ना, जमाबंदी जो उनका है, जमाबंदी नंबर पे जो है आपको वो आ, केस फाइल करना पर सब पहला काम तो सीओ के पास करें, जो सीओ के द्वारा हुआ है, अपना पूरा पोजीशन जो है बंटवारा का बनवा के जो है वो कर सकते हैं। दूसरा डीसीएलआर में कर सकते हैं, और तीसरा जो है सब जज के पास कर सकते हैं। ये जो है ना, ये यहाँ से प्रक्रिया पहले आप शुरू करें, ठीक है, दूसरा नंबर, और ये तो फिर ये यहाँ से तो आपको डिसीजन मिलना ही मिलना है। तो ये जो है एक तरीका होता है और इस तरीके से जो है आप चाहें तो हासिल कर सकते हैं। अगर आप लोगों का भी कोई भी ज़मीन से संबंधित सवाल है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, चैनल को पहली बार देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।